आप देख रहे हैं Network 33 राज कुमार के साथ तो चलिए बढ़ते हैं आज की कहानी की और आज की कहानी इस्टाग्राम पर शेर की है आजमगर यूपी के रहने वाले इमरान जी ने इमरान जी बताते हैं कि ये तब की बात है जब मैं मुंबई से अपने घर यानि आजमगर इस्टेशन पहुँची अब मुझे इस्टेशन से निकल कर आगे के लिए बस पकड़नी थी मगर जब मैं इस्टेशन से बहन निकला तो तब वहाँ पर कोई भी सवारी मौजूद नहीं थी कुछ और दिर तक वेट करने के बाद भी कोई सवारी नहीं आई तो मैंने सोचा कि यहां बैठे बैठे वक्त बरबाद करने से तो अच्छा है कि आगे बस इस्टॉप से बस पकड़ दी जाए बस इस्टॉप तक पहुँचने के लिए मुझे बस एक पुल ही पार करना था लिहाजन मैं बस इस्टॉप की तरफ अपना बैग लिये चल दिया और जब मैं उस पुल पर पहुँचा तो पुल पर पहुचते ही सबसे पहले मेरी नजल पुल पर खड़ी एक लड़की पर पड़ी जो चुपचाप सिर्फ खड़ी ही थी पहले तो उसे वहाँ पर अकेला देखकर थोड़ा मैं डरसा गया मगर जब मुझे लगा कि वो सिर्फ एक लड मैं अभी उस लड़की से कुछी कदम आगे निकला ही होंगा कि वो लड़की टोकते ही मुझे से बोली सुनिये उसके सुनिये कहते ही मैं एकदम से रुका और धीरे से पीचे के और पलड़ते ही बोला जी आपने मुझे से कुछ कहा इस पर वो मुस्कुराई और फिर बोली हाँ वो आप कहा जा रहे हैं इस पर मैंने कहा ये बस स्टॉप तक फिर वहाँ से आगे के लिए बस पकड़ लूँगा इस पर वो बोले ओ अच्छा अगर आप बुरा न माने तो मैं भी आपके साथ बस स्टॉप तक चल सकती हूँ इस पर मैंने कहा हाँ क्यों नहीं और फिर हम दोनों बाते करते करते बस इस टॉप के तरफ बढ़ने लगे बातों ही बातों में जब मैंने पूछा कि आप इतनी रात गए वो भी अकेली पुल पर खड़ी क्या कर रही थी तो उसने जबाब देतुएं कहा अच्छा वो क्या है कि मैंने स्टेशन से एक आटो लिया था पर उस आटो वाले ने मुझे पुल के पीछे ये बोलकर उतार दिया कि उसे दूसरी तरफ जाना है मैंने उससे कहा भी कि मैं यहां के लिए कहां जाओंगी मगर उसने मेरी एक भी ना सुनी और वो चला गया फिर कुछ दिर बाद आप मिलके उसकी बात खत्म हुई और इसी बीच हम बस स्टॉप पहुँच गए मगर वहां पर उस वक कोई बस नहीं लगी हुई थी आसपास के लोगों से पूछने पर पता चला कि अभी तो कोई बस आने वाली नहीं है और सुभा के साथ बज़े तक इंतजार करना पड़ेगा मैंने भी सोचा चलो कोई बात नहीं इंतजार ही कर लेते हैं कि तबहे वो लड़की बोले यहीं बगल में मेरे अंकल का घर है अगर आपको बुरा ना लगे तो चलिए मेरे साथ इस पर मैंने कहा जी धन्यबाद मैं यहीं ठीक हूँ आप परशान ना होएं मैंने इतना कहा ही था कि फिर जोरो की बारिश शुरू हो गई और बारिश के सुरू होते ही उस लड़की ने मिरा हाथ पकड़ा और वहां से मुझे ले जाने लगी कुछ दूर तक तो मैं उसके साथ चला भी आया मगर पता नहीं क्यों मुझे अचानक ही बेचैनी सी होने लगी जिस बजहे से मैंने उससे अपना हाथ चुड़ा तो बोला जी नहीं नहीं मैं नहीं चल सकता आपके साथ मैंने अभी इतना कहा ही था कि उस लड़की ने कहा क्यों नहीं चल सकते मगर अब उसकी आवाज बहुत ही बदली हुई थे फिर वो मेरी तरफ पल्टे तो मैंने देखा कि अब उसके चेहरे पर बहुत से चोटों के निसान थे मानो उसे बुरी तरह से मारा पीटा गया हो इससे पहले मैं कुछ करता कि तभी वो लड़की एकतम से मेरे करीब आ गई और नीचे ढखेल दिया मेरे नीचे गिरते ही वो मेरे सीने पर बैठ गई और मेरा कला दबाने लगी और देखते ही देखते मेरे आखों के आगे अंधेरा छा गया फिर जब मुझे होश आया तो मैं वही पड़ा हुआ था और मेरे असपास कुछ लोग खड़ी थे मेरे होश में आते ही जब उन्होंने पूछा अरे भाई क्या हुआ था तो मैंने उन्हें सारी बात बताई मेरे बाते सुनने के बाद एक लोकल आदमी ने बताया कि कुछ दुनों पहले पुल पर एक लड़की की नगन अवस्था में लाश मिली थी लोगों का कहना ही की वो कोई सहरी लड़की थी जो अपने घर लोट रही थी रात का वक्त होने के कारण कुछ आसमाजिक तत्ववालों ने उसका फाइदा उठाया और उस लड़की को जान से मार डाला तब से उस लड़की की आतमा पुल पर ही बढ़कती है और जो भी उस पर गंदी नज़ा डालता है तो वो उसे जान से मार डालती है तो दो उस तो इस कहानी में बस इतना है तब तक के लिए बाई ठीक क्यार